हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi Chess Videos में। दोस्तों, मैंने जैसे कि पिछले वीक्स में बोला था कि मैं जो है Beginners के लिए भी वीक्स में एक या दो जो है वीडियो अपलोड करने वाला हूँ, बट बीच में जो है मुझे कुछ काम आ गया था, मुझे अपना घर जो है चेंज करना था, सो इसलिए मैं वो वीडियो नहीं बना पाया। सो यहाँ पे मैं वही वीडियो वापस लेके आया हूँ Beginners के लिए, जो कि उनके लिए काफ़ी यूज़फुल है। अगर वो ये वीडियो देखते हैं तो उनकी गेम जो है वो स्लोली स्लोली डेफिनेटली प्रोग्रेस करेगी। सो आइए शुरू करते हैं एक गेम जो कि खेली गई थी Theodor von Scheve versus Teichmann के बीच में। यहाँ पे ब्लैक ने जो है गाइको पियानो Italian Game में जो है वो वाइट को सिर्फ 17 Moves के अंदर ही बीट कर दिया था। और स्पेशली ये गेम फीचर करती है कि जब आप एच थ्री या एच सिक्स जैसी मूव खेलते हो तो उसकी जो इफेक्ट है वो कितनी डेंजरस होती है। तो आइए शुरू करते हैं, जहाँ पे वाइट ने गेम की शुरुआत की ई फोर से और अब आया E five, knight to F three, knight to C six और बिशप टू सी फोर। और दोस्तों इस पोजीशन में रेकमेंड करता हूँ बिशप टू सी फाइव जो कि गेम में खेला गया, क्योंकि अगर आप नाइट जो एफ सिक्स पे निकालते हो then white जो है उसके पास नाइट टू जी फाइव का डेंजरस ऑप्शन होता है, जिस केस में अब हमें जो है वो एक पॉन सेक्रीफाइस करके खेलना पड़ेगा D five, E captures D five, knight to A five, जहाँ पे स्टिल ब्लैक की पोजीशन जो है वो कोई बुरी नहीं है, बट यहाँ पे आपको एक पॉन सेक्रीफाइस करके खेलना पड़ेगा। सो ऐसा क्यों जब आप उसको इजीली जो है अवॉइड कर सकते हो, राइट। सो बिशप सी फोर और अब आया बिशप टू सी फाइव। और दोस्तों यहाँ पे देखिए अब आप जो है नाइट टू जी फाइव नहीं खेल सकते क्योंकि वो सिंपली हैंगिंग है, और उसके लिए अगर आप डी थ्री खेलते हो बट then मैं नाइट एफ सिक्स पे निकाल सकता हूँ, और उसके बाद अगर नाइट जी फाइव पे आती है तो मैं कैसल कर सकता हूँ। सो यहाँ पे अभी जो है उस टाइप की कोई भी थ्रेट वर्क नहीं करेगी। सो बिशप टू सी फाइव के बाद वाइट ने यहाँ पे खेला सी थ्री और यह है Italian Game का Classical वेरिएशन, जहाँ पे वाइट जो है वो पॉन टू डी फोर खेलना चाहता है और उस तरह से जो सेंटर है उस पर कंप्लीट कंट्रोल करना चाहता है। सो यहाँ पे वीडियो पॉज करके सोचिए कि आप क्या खेलोगे। रेडी? दोस्तों यहाँ पे ब्लैक ने खेला queen to E seven. Normal condition में क्वीन जो है उसको जल्दी निकालना अच्छा नहीं है, बट यहाँ पे आपका ऑलरेडी जो है बिशप निकल चुका है और ई टू पे क्वीन जो है वो रिलेटिवली सेफ, सॉरी ई सेवन पे क्वीन जो है वो सेफ है, क्योंकि नाइट के पास C three and knight to D five जैसी कोई मूव ही नहीं है, राइट। सो क्वीन ई सेवन यहाँ पे काफ़ी अच्छी मूव है, क्योंकि अब अगर वाइट जो है वो डी फोर खेलता है देन हम simply pawn captures on D four खेलेंगे and C captures on D four के बाद हम जो है क्वीन कैप्चर्स ई फोर खेलेंगे। सो ये चेक है जिसमें ब्लैक के पास एक एक्स्ट्रा पॉन है और उसकी पोजीशन जो है वो कोई भी यहाँ पे बुरी नहीं है। यहाँ पे क्वीन ई टू आता है, देन ऑल्सो आप उसको भी कैप्चर करके दूसरा पॉन भी जो है सिंपली विन कर सकते हो। सो यहाँ पे हम कंक्लूड कर सकते हैं कि ब्लैक की पोजीशन जो है अच्छी है। सो इसीलिए क्वीन टू ई सेवन के बाद वाइट ने क्या किया, पहले कैसल और अब जो है वाइट प्रिपेयर कर रहा है डी फोर। यहाँ पे अब है डी सिक्स, और अब डी फोर और दोस्तों इस केस में अगर आप कैप्चर करते हो तो पॉन कैप्चर्स ऑन डी फोर आएगा, जिसमें आप जो है सी थ्री पॉन मूव्स होगा तो वाइट की नाइट भी जो है सी थ्री यानी कि अच्छे स्क्वायर पे आ सकती है और दूसरी ओर जो वाइट है उसके पास अच्छा सेंटर रहेगा। सो यहाँ पे ज़रूरी नहीं कि आप कैप्चर करें। सो यहाँ पे खेला गया bishop to B six. So अब अगर वाइट जो है ई फाइव पे कैप्चर करता है देन हम भी जो है सिंपली ई फाइव पे कैप्चर कर सकते हैं या फिर नाइट से कैप्चर कर सकते हैं, जिस केस में जो ब्लैक है वो कम्प्लीटली ऑल राइट है। सो यहाँ पे वाइट ने खेला ए फोर और दोस्तों थोड़ी देर के लिए वीडियो पॉज करो और सोचिए कि ये मूव जो है वो कितनी ट्रिकी है। यहाँ पे वाइट क्या खेलना चाहता है। दोस्तों यहाँ पे वाइट जो है वो ए फाइव खेलना चाहता है, जिस केस में अगर आप बिशप से मारते हो या फिर नाइट से मारते हो, दोनों ही केस में आपको जो है एक पीस से हाथ धोना पड़ेगा। सो यहाँ पे ब्लैक ने जो है वो ए सिक्स खेला और अब आया ए फाइव। और अब मैं दिखाता हूँ कि किस तरह से आपका जो है पीस जा सकता है अगर आप नाइट कैप्चर्स खेलते हो या फिर बिशप कैप्चर खेलते हो। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप bishop captures on A five खेलते हो देन वाइट जो है डी फाइव खेलेगा। सो अभी आपकी नाइट जो है वो अंडर अटैक है और नाइट मूव होते ही रुक कैप्चर्स जो है ए फाइव आ जाएगा, राइट। सो ए फाइव के बाद अगर आप नाइट से कैप्चर करते हो बट दोस्तों देन यहाँ पे वाइट जो है वो एक्सचेंज सेक्रीफाइस दे सकता है with rook captures A five, bishop capture A five और अब जो है क्वीन ए फोर चेक, जिसमें आपके किंग पे अटैक है और आपका बिशप जो है वो चला जाएगा। सो इस तरह से वाइट के पास जो है एक एक्स्ट्रा पीस आ जाएगा। सो ए फाइव के बाद एक्चुअली ब्लैक ने खेला बिशप टू ए सेवन और दोस्तों यहाँ पे अब आया एच थ्री और ये मूव जो है वो एक्चुअली वीक मूव है। आपको कभी भी इस तरह की मूव नहीं खेलनी चाहिए, स्पेशली जब वहाँ पे कोई जो है सेक्रीफाइस प्लान किया जा सकता है। और इवन Alekhine ने ये बोला है कि जब तक पॉसिबल है आप क्या करो, आपके किंग साइड के जो पोन है जहाँ पे आपने कैसल किया है उसको उसकी इनिशियल पोजीशन पे रखो। अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो एक्चुअली आप जो है ओपोनेंट को चांस देते हो कि वो उधर कुछ सेक्रीफाइस का प्लानिंग करे, राइट। और यहाँ पे अब आया नाइट टू एफ सिक्स और ब्लैक ने जो है एक पीस डेवलप किया और हम जो है ई फोर पे थ्रेट है पॉन कैप्चर करने की। सो अब आया pawn captures on E five, knight captures on E five और यहाँ पे ब्लैक ने जो है डी फाइल ओपन नहीं की, क्योंकि ब्लैक जानता है कि बेटर चीज़ ये है कि जब भी आपका ओपोनेंट जो है वो आपसे ज़्यादा पीस डेवलप हो तब आपको जो है पीस एक्सचेंजेस के लिए जाना चाहिए और आपको है ज़्यादा लाइंस ओपन नहीं करनी चाहिए। सो अब आया knight captures on E five and now queen captures on E five. और दोस्तों यहाँ पे जो वाइट है उसने खेला नाइट टू डी टू और ये पोजीशन देखिए, मैंने कई बार वीडियोस में बोला है जब आपकी जो किंग साइड की नाइट है वो उसके नेचुरल स्क्वायर पे नहीं होती है तब आपका किंग जो है वो यहाँ पे वीक हो जाता है। सो इस पोजीशन में अगर आप देखिए तो हमारा बिशप एक, हमारा दूसरा बिशप ऑन ए सेवन, क्वीन जो है और नाइट जो है वो चार पीस पोटेंशियली वाइट के किंग की ओर अटैक कर रहे हैं। सो यहाँ पे वीडियो पोस्ट करके सोचिए कि आपको जो है किस तरह से खेलना चाहिए।
रेडी दोस्तों, यहाँ पे आया बिशप कैप्चर्स ऑन एच थ्री और ये मूव जो है वो सिंपली जी टू पोन को डिफ्लेक्ट करने के लिए है, क्योंकि एक बार आपका जी टू पोन चला गया देन मेरी क्वीन जो है वो जी थ्री पे आ जाएगी, क्योंकि आपका जो pawn on F F two है वो पिन है। और इस केस में अगर आप जो है नाइट एफ थ्री खेलते हो देन गेम जो है क्वीन जी थ्री खेल के अभी समाप्त हो जाएगी। यहाँ पे अब कोई वे नहीं है कि आप जो है queen captures on G two checkmate की जो थ्रेट है उसको पेरी कर सको apart from knight to H four. यहाँ पे हम चाहे तो नाइट को कैप्चर कर सकते हैं, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि नाइट टू जी फोर जो है उसमें सिंपली वाइट की क्वीन चली जाएगी। अगर वाइट यहाँ पे क्वीन नहीं देता है तो उसकी चेकमेट जो है वो हो जाएगी, क्योंकि हमारी थ्रेट है क्वीन टू एच टू चेकमेट की। सो अगर नाइट जो है आप वापस ले जाते हो तो जी टू पे चेकमेट है, अदरवाइज जो है एच टू पे चेकमेट है। और आप सोच रहे होंगे कि बिशप एफ फोर क्यों नहीं, और दोस्तों उस केस में simply queen captures on F four और अभी भी जो है आपकी एच टू पे चेकमेट हो रही है, और नाइट एफ थ्री ले जाओगे तो वापस में जो है क्वीन जी थ्री लेके जी टू पे चेकमेट करने चला आऊँगा। सो यहाँ पे भी बेटर यही है वाइट के लिए कि वो जो है क्वीन कैप्चर्स मेरी नाइट खेल के जो है अपनी क्वीन दे दे और अपनी चेकमेट सेव करे। बट दोस्तों उस केस में कहने की ज़रूरत नहीं है कि ब्लैक जो है वो कम्प्लीटली विनिंग है। तो आइए चलते हैं गेम में, जहाँ पे बिशप कैप्चर्स ऑन एच थ्री के बाद वाइट ने खेला simply pawn captures on H three और अब आया दोस्तों queen to G three check. जैसा कि मैंने बोला एफ टू पॉन पिन है, सो उसको कैप्चर, क्वीन को कैप्चर नहीं किया जा सकता। King H one, queen captures H three check, king G one और अब आया नाइट टू जी फोर। और दोस्तों यहाँ पे अभी आपको अगर चेकमेट सेव करनी है तो या तो अपनी क्वीन देनी पड़ेगी या फिर आपको जो है नाइट एफ थ्री खेलना पड़ेगा, राइट। और नाइट एफ थ्री जो है वो टेम्पररी सॉल्यूशन है और मैं आपको दिखाऊंगा कि ऐसा क्यों है। यहाँ पे गेम में खेला गया नाइट टू एफ थ्री और अब आया queen to G three check, king H one और बिशप कैप्चर्स ऑन एफ टू। और दोस्तों ये पोजीशन देखिए जहाँ पे मेरी थ्रेट है अभी क्वीन टू एच थ्री, जहाँ पे अगर नाइट बीच में डालोगे then simply queen captures H two जो है वो चेकमेट हो जाएगी। और यहाँ पे अगर आप रुक से कैप्चर करते हो मेरा bishop then knight captures on F two और यहाँ पे जो है चेकमेट हो जाएगी। सो इसीलिए क्या हुआ दोस्तों, king to H one and bishop capture F two जैसे ही आया इस पोजीशन में जो है वाइट ने रिजाइन कर दिया। सो दोस्तों कैसी लगी आपको ये गेम और आज का ये वीडियो, एंड स्पेशली अब आप ध्यान रखना कि जब भी आप जो है ऐसी कोई एच सिक्स या एच थ्री मूव खेलता खेलते हो देन आपको काफ़ी केयरफुल रहना पड़ेगा कि उधर सेक्रीफाइस ना आए। और अगर आपका ओपोनेंट ऐसी कोई मूव खेलता है देन आप इस तरह से जो है सेक्रीफाइस प्लान कर सकते हो। सो दोस्तों आई होप मेरा वीडियो जो है आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूले। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।